हे दोस्तो आज मैं आपको बताऊंगा एक की रीजन क्यों कुछी लोग बहुत अमीर बन पाते हैं और क्यों जादतर लोग गरीब या फिर मिडल क्रास रह जाते हैं रॉबर्ट नाम का एक लड़का था जिसके दो बाप थे अब आप कुछ गलत मत समझेए पहला उसका खुट का था पर दूसरा उसके दोस्त का बाप था जिसे वो अपना मू बोला बाप मानता था पहले वाले ने PhD की थी पर दूसरे ने कभी एड़द भी पास नहीं की थी दोनों बहुत ही स्मार्ट और हार्ड वाकिंग थे पर दोनों की सोच बहुत ही अलग थी और दोनों रॉबर्ट को अलग-अलग बाते सिखाते थे पहला बाप बोलता था कि पैसा सारे फसाद की जड़ है पर दूसरा बोलता था कि पैसा ना होना सारे फसाद की जड़ है पहला रॉबर्ट को हमेशा महेंगी चीजों के बारे में सोचने से मना करता था और कहता था कि वो हमारी हैसियत के बाहर है दूसरा उसे कहता था कि वो सोचे और अलग-अलग रास्ते ढूंडे जिससे वो सारी महेंगी चीज़े खरीच सके ये करने से उसका दिमाग तेज होगा और नए आइडियाज भी मिलेंगे पहला उसे कहता खूब महनत कर अच्छे से पढ़ लिख ताके तुझे बड़ी कमपणी में नौकरी लगे और तू बड़ा इंसान बन पाए दूसरा कहता था तूब पढ़ महनत कर पर खुद की कमपणी खोल ताके तूब सारी नौकरिया लोगों को दे पाए रॉबर्ट के पास एक एडवंटेश था उसने अपने दोनों बापों को अपनी अलग-अलग सोच के साथ बढ़ते और उनकी तरक्की देखी उसने अपना दिमाग लगाया और अपने दूसरे बाप की बाते मानी और फॉलो की जो के बाद में मायामी फ्लॉरिडा का सबसे अमीर इंसान बना और उसकी सिखाई बातों से उसने खुद करोडों कमाए जबकि उसका पहला बाप जिंदगी बर गरीब रह गया सबसे इंपोर्टन बातों में से एक बात जो रॉबर्ट ने अपने अमीर बाप से सीखी वो थी फाइनेंशल लीटरसी जिसका मतलब है एसेट्स और लाइबिलिटीज के बीच का डिफरेंस जानना अब आप गौर से सुनिए ये नॉर्मल कॉमर्स में सिखाए गए मीनिंग से थोड़ा अलग है रॉबर्ट ने काफी इजी शब्दों में उसका मेनिंग बताया है जो कि कुछ ऐसा है एसेट्स कोई भी वो चीज होती है जो आपको पैसे बना के दे या फिर आपके जेब में पैसे डाले और लायबिलिटीज वो चीजे होती है जो आपके जेब से पैसे ले ले या आपके पैसे खतम करें अमीर लोग इसी लिए अमीर होते हैं Because वो अपने assets बनाते हैं, जबकि middle class लोग बस liabilities पे खर्च करते हैं। मिसाल के तोर पर, रमेश और सुरेश नाम के दो दोस्त थे। दोनों same position और same salary पे काम करते थे। जब भी उन्हे salary मिलती, रमेश अपनी salary से नए कपड़े, नए gadgets, नए फोन, बाइक या कार ऐसी चीज़े खरीदता था, जो उसे अमीर जैसा feel कराती थी। पर वो ये नहीं समझता था कि ये सारी चीज़े liabilities है, जो उसके पैसे उससे ले रही है, ना कि बस जब वो उने खरीदता है तब, बलकि आगे भी maintenance बगेरा के लिए, जिसकी value वक्त के साथ कम हो जाईी, और ना ही वो उससे आगे कुछ पैसों का profit देगी। बट सुरेश ऐसा नहीं था, वो ये सारी चीज़े नहीं खरीदता था, जब तक कि उसके लिए बहुत ज़रूरी ना हो वो चीज़ खरीदना, वो पैसे जमा करता था और assets पे खर्ज करता था, जैसे के stocks, bonds, real estate, अपनी खुद की skills बढ़ाने के लिए, या कुद सीखने के ल इसे पैसे मिलते हैं, और फिर वो पैसे उसकी जरूरी खर्चों में खतम हो जाते हैं, एक middle class का cash flow थोड़ा सा अलग होता है, उसे पैसे मिलते हैं, वो पैसे जरूरी खर्चों और liabilities में खतम कर देता है, इसलिए middle class और गरीब में ज़्यादा फर्क नहीं है, mostly middle class लोगों को लगता है, उनका घर उनका asset है, पर ऐसा नहीं है, आपका घर आपको पैसे बना के नहीं देता, unless आप उसको भाड़े पे दो, जबकि अमीर लोगों का cash flow ऐसा होता है, उन्हें पैसे मिलते हैं, वो उस पैसों से अपने assets बनाते हैं पहले, और फिर उस से बने पैसों से खर् रहे हैं, बलकि आप उन पैसों को कैसे और कहां खर्च कर रहे हैं, यह important है, आपको consumer की सोच से बाहर आकर investor की सोच अपनानी पड़ेगी, लोग complain करते हैं, उनकी खराब condition का reason उनकी कम salary है, और salary बढ़ेगी तो वो आराम से रहेंगे, पर problem यह है कि income बढ़ने के बाद लोगो के खर्ची जादा बढ़ जाते हैं, क्योंकि जादा पैसे जादा अच्छी चीज़े खरीदने पर मजबूर करता है, जैसे के एक बहतर phone, car, घर, जो के सब फिर से बस liabilities है, जो आपको कभी अमीर बनने नहीं देगी, यह बाते मैंने Robert Kiyosaki की बुक Ridge Dad Poor Dad से पड़ी है, जो पहली बुक थी जिसने मेरी सोच चेंज की और बहतर बनाई, अगर आपको यह बाते अच्छी लगी, तो लाइक करें, अपने व्यूस कमेंट करें, और फाइनली सब्सक्राइब करें, मैं आपको ऐसी काम की बाते, जो मैंने दुनिया के कुछ सबसे समझदार लोगों से सी यह शेर करूँगा, जो आपको सक्सेस्वल बनने में मदद करेगी, और आखिर में थैंक्स फर वाचिंग